महाकाल के लड्डू प्रसादी के नाम पर ओनलाइन ठगी करने वाले वेबसाइट के खिलाब महाकाल थाने में एफायर दर्च की जा चुकी है महकाल मंदिर में लड्डू प्रसादी के नाम पर ओनलाइन ठगी का एक मामला सामने आया है जिहां महकाल मंदिर समीती और महकाल थाने में शिकायत दर्ज कराए गई है कि श्री टैंपल नामक एक वेबसाइट पर महकाल का लड्डू प्रसाद बैचा जा रहा है वो भी उचे दामों पर जिस पर कारवाही करते हुए महकाल थाने में वेबसाइट के खिलाप एफायर दर्ज कर ली गई है जिहां महकाल मंदिर में दुनिया भर से आने वाले शर्धालू दर्शन के बाद महकाल का लड्डू प्रसाद ले जाना नहीं भूलते हैं दरसल महकाल मंदिर समिती द्वारा बनाये जाने वाला लड्डू प्रसाद शुद्धता और अपनी गणवत्ता के लिए भी जाना जाता है मंदिर समिती ही इस लड्डू प्रसाद का विक्रई करती हैं महाकाल मंदीर का प्रसाद ओनलाइन 351 रुपे प्रती किलो ग्राम से बेचा जा रहा था इसे शद्धालों को आर्थिक रूप से भी नुकसान पहुचा जा रहा था मंदीर समीती इसे नो प्रॉफिट नो लोस की तर्ज पर मंदीर का प्रसाद काउंटर से बेचती है देशी घी और शुद्धता सामगरियों से बना यह प्रसाद मातर 260 रुपे किलो वितरित किया जाता है लेकिन श्री टैंपल नामक एक वेबसाइट से भगतों से की आस्था के साथ खिलवाल कर उन्हें नुकसान पहुचा जा रहा था जिसको लेकर रव्यवार रात मंदिर समीती की ओर से महाकाल साने में आवेदन दिया गया जिसमें लड्डू प्रसादी को 351 रुपे किलो में बेचना बताएगा CSP परलवी शुकला ने कहा है कि समीती की ओर से आवेदन के बाद श्री टेमपल नामक वेबसाइट पर एफाइर दर्च की गई है जाच में जो भी सामने आएगा उस पर कारवाही की जाएगी यहाँ आपको बता दे कि श्री टेमपल नामक वेबसाइट पर नात द्वारा रायस्थान का पता अंकी थी और कहीं बड़े मंदिरों का प्रसाद घर घर पहुंचाने का दावा भी वेबसाइट में किया गया है महाकाल मंदिर में एक मामला सामने आया है जिसमें एक वेबसाइट पर लड़्डू की बिक्री की जारी थी महाकाल प्रबंद समिती द्वारा ये अफगत करा कर एक पत्र थानप्रभारी को लिखा गया था जिसमें श्री टेंपल वेबसाइट पर धोकदड़ी की FIR पंजीबत की है आगे विवेचना जारी है बिलकुल जो जो वेबसाइट सामने आएंगी उनको साइबर के थुरू और हमारी टीम द्वारा लगातार मॉनिटरिंग किया जाएगा और जो भी दोकदड़ी से सम्मधित पाइजिक उसके खिलाफ अपरात पंजीबत कर विवेचना में लिया जाएगा